आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक स्टोन है जो कि प्रोजेक्ट किया जा रहा है vertically up with velocity v, ठीक है, from the top of the tower, ठीक है, एंड ये ग्राउंड पे पहुंच रहा है विथ वेलोसिटी टू we, तो हमें हाइट ऑफ टावर निकालना है, ठीक है। तो इसका मतलब ये मान ले रहे हैं हाइट ऑफ द टावर है, ठीक है। अब क्या किया जा रहा है, यहाँ से किसी पार्टिकल को ये फेंका जा रहा है विथ वेलोसिटी we, ठीक है, और ये जब ये ग्राउंड पे आ रहा है तो इसका जो वेलोसिटी आ रहा है ये आ रहा है टू वी, ठीक है। तो हमें पूछा ये हाइट ऑफ द टावर क्या होगा, तो सिंपली हम फार्मूला लगा लेते हैं। इसका हम पहले कोऑर्डिनेट सिस्टम, ऊपर का पॉजिटिव है, इधर का पॉजिटिव है और नीचे का क्या है, निगेटिव, ठीक है। तो हमें इनिशियल वेलोसिटी पता है, फाइनल वेलोसिटी पता है, तो हम निकालते हैं v square equals to U square plus two A S, ठीक है। यहाँ पे जी डाउनवर्ड में लग रहा है, तो हम पहले ऊपर को पॉजिटिव माने हैं, तो ऊपर जा रहा है इनिशियल, फाइनल नीचे आ रहा है टू वी स्क्वायर, तो हम क्या करेंगे टू वी ये माइनस के साथ आ रहा है क्योंकि नीचे आ रहा है, टू वी स्क्वायर हो जाएगा। अब यू स्क्वायर ऊपर जा रहा है, ये भी दिया है माइनस क्योंकि जी नीचे लग रहा है, टू जी इंटू ये आ जाएगा एच, हमें यही एच निकालना है, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा four v square equals to v square minus two g h, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे जी भी नीचे लग रहा है और ये डिस्टेंस जो कवर कर रहा है ये भी नीचे डायरेक्शन भी कर रहा है, तो जहाँ एच भी आएगा यहाँ पे भी क्या आएगा, माइनस के साथ ही आएगा, तो ये माइनस माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, ठीक है। हमें यहाँ पे साइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना होगा। यहाँ पे ये एच माइनस इसलिए आया क्योंकि ये डिस्टेंस, ये जो इनिशियल वेलोसिटी है ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। तो मतलब ये ऐसे आ रहा है, जब ये नीचे आ रहा है तो हम ऊपर वाले को पॉजिटिव लिए, नीचे वाले को निगेटिव, तो ये डिस्टेंस जो कवर हो रहा है जब ये ड्यूरिंग ये नीचे आ रहा है, जब नीचे आ रहा है तो ये क्या होगा, एच जो होगा निगेटिव होगा, इसलिए ये माइनस माइनस प्लस हो गया है, ठीक है। अब यहाँ से क्या हो गया, फोर वी स्क्वायर इधर आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, थ्री वी स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ से ये टू जी एच, हमें एच निकालना था तो यहाँ से एच हो गया three v square upon two g, ठीक है। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि हाइट क्या होगा जब इसकी वेलोसिटी ग्राउंड पे टकराने के बाद टू वी हो जाती है, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा ये h equals to three v square upon two g.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।